So hello guys, welcome back to my new video. और ये है मेरा iPhone 15 प्रो मैक्स, जिस पे मैंने लगवा दिया है matte screen protector या फिर मैट टफन। तो अभी गर्मियों में आपने देखा होगा कि स्क्रीन पे मतलब काफ़ी डस्ट जमा हो जाती है या फिर पसीने की वजह से मतलब स्क्रीन एकदम चिपचिपी सी हो जाती है। तो ये matte screen protector पे ऐसे बिल्कुल भी नहीं होगा और फ़ोन एकदम मस्त स्मूथ चलेगा, समझ रहे हो। ये मेरे को पड़ा है 350 में। इसके अलावा एक नीचे का भी मॉडल आता है इसका, वो है 250 में, लेकिन 350 में जो एज है वो एज होती है ना फ़ोन की, वो भी कवर हो जाती है। बाकी मैंने देखो, मुझे लगा कि ये सारी चीज़ें कवर की वजह से हो रही है तो कवर चेंज किया। उसके बाद माइक्रोफाइबर क्लोथ क्लोथ से साफ़ किया, मुझे लगा अब ठीक हो जाएगा, तब भी नहीं हुआ। उसके बाद मैंने फिर ये नई जेल लाई, मतलब वो स्प्रे वो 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 किया, लेकिन तब भी स्क्रीन पे वैसा का वैसा टच issue अभी भी हो ही रहा था। तो फिर मैंने सोचा कि चलो जो मैं पुराना वाला यूज़ कर रहा हूँ पिछला तीन साल से matte screen protector पुराने वाले फ़ोन में, तो सोचा कि इसमें भी लगवा देता हूँ। और उसमें लगवा दिया ना भाई, कसम से अब एक नंबर फ़ोन चलता है। देखो मैं आपको अभी गेम प्ले करके दिखाता हूँ। तो गाइज़ ये है मेरा पुराना वाला screen protector पेंसर ग्लास, लेकिन ये तीन महीने पुराना हो चुका था। तो गाइज़ आपके पास कोई सा भी कंपनी का फ़ोन हो ना, लेकिन अगर आपका तीन महीना हो चुका है वो screen protector लगाए तो उसको निकलवा दो, क्योंकि अगर आप गेमर और बैटल रॉयल गेम खेलते हो मोबाइल में, तो जहाँ पे आपका फायर बटन होता है ना, वहाँ स्क्रैचेस आ ही जाते हैं। तो तीन महीने मैक्सिमम तीन महीना टाइम, उसके बाद आप अपने screen protector को चेंज करवा ही दो। और ये जो matte screen protector है वो आपकी स्क्रीन को प्रोटेक्ट करेगा करेगा साथ में जो आई स्ट्रेन होता है ना जो आपका, उसको भी रिड्यूस करेगा, समझ रहे हो। तो उससे भी उस उस हिसाब से भी अच्छा है। और उसके अलावा आप देखो गेम प्ले देखो गाइस, इसमें जो टच रिस्पॉन्स आता है ना और जो हेड लगते हैं भाई एकदम, मतलब अगर आपको हेडशॉट नहीं लग रहे, अगर सच में आपको हेडशॉट मारना है ना, तो तब भी मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप ये वाला screen protector एक बार यूज़ करके देखो। और उसके बाद ये गेम प्ले देखो गाइस, क्या ही तो हेड लग रहे हैं। देखो गाइस आप हेड देखो जो लगता है ना इसके अंदर, बाकी हाँ। और मैं तो विदाउट कवर खेल रहा था, अगर आप कवर के साथ खेलोगे ना तो मस्त ग्रिप आएगी भाई। हेड देखो भाई एक नंबर लगेंगे अगर आप कवर के साथ खेलोगे ना तो। आपने देख लिया, इससे गेमिंग तो एक नंबर होगी, ठीक है। वो तो आप सोचो ही मत कि इससे हेड वेड नहीं लगेंगे, गेमिंग इससे एक नंबर होने वाली है, ठीक है। और उसके अलावा देखो गाइस, photo quality में कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अगर आप प्रोफेशनल फोटोग्राफर हो हाँ तो भाई आप ये नहीं लगवा सकते। बाकी आप गेमर हो ना तो आंख बंद करके ये साढ़े तीन सौ में लगवा दो, एक नंबर चलेगा। फ़ोटो में उतना कोई दिक्कत होगी नहीं, ठीक है। थोड़ा सा ही बहुत माइनर इफेक्ट पड़ेगा, कोई मेजर इफेक्ट पड़ेगा नहीं। बाकी देखो आपको बताना कि वीडियो कैसी लगी। अब आपको हज़ारों के खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल ढाई सौ या साढ़े तीन सौ वाला ये matte screen protector या आप मैट टफन बोलोगे पास की दुकान में तो वो लगवा देंगे। और उससे अब आपका जो सारी जो तकलीफ़ें होगी ना कि टच नहीं हो रहा ये वो सारी चीज़ें सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो बताना वीडियो कैसी लगी। और इसके अलावा अगर आपको कोई issue हो रहा है स्क्रीन से रिलेटेड या गेम से रिलेटेड, तो मैं नेक्स्ट वीडियो पक्का उस टॉपिक पे बताऊंगा, जब बस आप कमेंट करके बता देना, ठीक है। तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।